अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक शेयर और कॉमेंट करें तो आज की इस वीडियो में हम डिसकस करने वाले हैं डिरेक्ट रेट ओफ एजुकेशन जी एन सीटी ऑफ डेली की तरफ से अगर उचाले हैं तो कम से कम एक हेड तो होना ही चाहिए उससे जादा भी हो सकते हैं लेकिन एक हेड जरूर होना चाहिए कम से कम ठीक है तो इसका सग़लुशन देखते हैं कैसे करेंगे इसको हम तो यह हमारे पास सग़लुशन हो जाएगा जब तीन कोई जो है वो उनको इखटा तॉस किया जाता है तो possible outcomes जो होते है वो कितने होते है total 8 होते हैं कैसे मा specifically हो सकती है कि I know फे Ded・ deixa-head आ गया 흥ेंत शेकिंड क्या हो सकती है तेल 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 आ गया तीन और ठीक है थार्ड क्या हो सकती है कि I know इन जो है. ये तीन सिक्कें हैं. इसमें. एक पे पर तेल आया है. जिक रहना है. इसके बाद चौति पॉसिबिलिटी क्या हो सकती है? कि इसपे भी तेल आगय बुक्रीन नोटा संसी मैं एक यह उत्ति पर निरूअ को सकती है. चौति हैं. टाहिए कि first पे tail आया, second पे head आया और third पे भी head आया ठीक है और last possibility क्याँ बछ गई कि first पे head आया, second पे tail आया, third पे भी tail आया तो इस तरीके से 8 possibility हमारे पास हो सकती है इन तीनों sich鬼 कि किस पे head आ सकता और किस पे tail आ सकता है, total 8 ऐसी possibility हो सकती है हमारे पास possibility क्या होगी probability क्या होगी कि कम से कम एक head तो आएगा ही आएगा तो अब वो probability क्या हो सकती है देखो कम से कम एक head यानि कि एक head तो हो सकता है एक head तो आना ही आना है उससे जादा भी हो सकते हैं लेकिन ऐसा नहीं है कि एक भी head ना हो ये condition हमें नहीं लेनी, तो देखो, first condition यानि की HHH, तीनों पे head आ गया, ठीक है, हम ले सकते हैं यह है tail, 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 इसमें एक भी head नहीं है, तो यह possibility हमारे पास नहीं बन सकती फिर second हम यह ले सकते हैं tail, head, tail, इसमें एक head है, तो हाँ यह ले सकते हैं, फिर third वाली क्या है tail, tail, head, इसमें भी एक head है, तो यह भी हम ले सकते हैं next क्या है, head, head, tail इसमें दो head है, तो यह भी हम ले सकते हैं उससे अगले में क्या है, head, tail, head इसमें भी दो head है, तो यह भी हम ले सकते हैं, next में क्या है tail, head, head, इसमें भी favorable outcomes हो जाएंगी हमारे पास तो अब जो probability होगी कम से कम एक हैड लेने की वो क्या होगी उसका formula कैसे निकालते हैं number of favorable outcomes divided by total number of possible outcomes favorable outcomes जो हमें चाहिए कि कम से कम एक हैड वाले हैं वो कितने हैं 1 2 3 4 5 6 7 7 है divided by जो total है हमारे पास possible outcomes वो कितने हैं 1 2 3 4 5 6 7 8 वो है 8 तो 7 divided by 8 तो यह जो probability है 7 by 8 यह probability है कम से कम एक हैड की जब तीनों coins जो है वो simultaneously toss किये जाएंगे तो इसको हम ऐसे लिख सकते हैं कि 7 by 8 is the probability of getting at least one head when 3 coins are tossed simultaneously तो इस तरीके से हम इस question को solve कर सकते हैं और आशा है कि आपको यह question समझ में आएगा यह video समझ में आई होगी अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को like share or comment करें चानल को subscribe करें मिलते हैं next video में करें में आपको वीडियो।